नमस्कार, Prabhasakshi के जनमन की बात कार्यक्रम में आज हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और उत्तर प्रदेश के मेरठ से लोकसभा सदस्य श्री राजेन्द्र अग्रवाल जी। अग्रवाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Prabhasakshi पर। मेरा सबसे पहला सवाल ये कि आप, मैंने देखा कि आपके ट्विटर अकाउंट पे कि आप इस समय संपर्क फॉर जो समर्थन अभियान चल रहा है BJP का, उसमें पूरे जी जान से लगे हुए हैं। तो हम जानना चाहते हैं कि लोगों का प्रतिक्रिया क्या है और आप वहाँ जाकर बता क्या रहे हैं, क्या उपलब्धियाँ आप मुख्य रूप से फोकस कर रहे हैं?
देखिए, जो संपर्क फॉर समर्थन जो अभियान है, ये राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यक्रम है, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से लेकर के और जिला स्तर तक के कार्यकर्ता व्यक्तियों से मिलने जा रहे हैं।
जी, जी।
उसमें सब जनप्रतिनिधि हैं, पदाधिकारी हैं और प्रत्येक व्यक्ति से अपेक्षा की गई वो 25 व्यक्तियों से कम से कम मिलेगा।
जी। जी।
लगभग देश में एक लाख ऐसे कार्यकर्ताओं की सूची बनाई गई है और इस अभियान के अंतर्गत हम लोग इस प्रकार से 25 लाख लोगों से मिलेंगे।
जी। जी।
तो उसमें मेरी भी जिम्मेदारी 25 लोगों की दी गई थी।
जी, जी, जी।
तो मैंने विशेष रूप से सात तारीख से उस अभियान को शुरू किया और पंद्रह तक मैंने उस काम को पूरा किया।
जी। जी।
तो मेरठ के, हापुड़ के जो नाम संगठन ने मुझको बताए, मुझसे भी उसमें परामर्श किया गया।
हम्म। जी। जी, जी, जी।
मैं ऐसे प्रमुख व्यक्तियों से मिला हूँ जो सामाजिक दृष्टि से महत्वपूर्ण व्यक्ति थे या जो है जिन्होंने कुछ उद्योग की दृष्टि से या स्पोर्ट्स के अंदर या शिक्षा के अंदर, यानी जो भी एक आउटस्टैंडिंग जिन्होंने काम किया अपने स्तर पर, ऐसे व्यक्तियों से मिलना, उनको चार वर्ष की उपलब्धियां बताना केंद्र सरकार की, थोड़ी स्वाभाविक रूप से अपनी बात भी उसके अंदर हो जाती थी, स्वाभाविक रूप से होती थी वो, और उनसे फिर इनपुट लेना।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। जी, जी, जी। जी।
तो मेरा अनुभव ये आया कि चार वर्ष की उपलब्धियों से सभी लोग बहुत प्रभावित हैं।
जी।
एक दो विषयों पर उनकी अपेक्षा ये है कि जैसे वो चिंतित हैं रादर, वो नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में उनकी एकदम एक प्रकार से अटूट आस्था है और वो सब ये चाहते हैं कि नरेंद्र भाई मोदी ही हर प्रकार से अगली बार और भी अधिक यशस्वीता के साथ प्रधानमंत्री बने।
हम्म। जी। जी।
उस दृष्टि से उनकी कुछ चिंताएं जरूर उन्होंने व्यक्त की कि देखिए जो हमारी बात है थोड़ा और नीचे तक पहुंचनी चाहिए।
जी, जी। हम्म,
तो उनको बताते हैं हम कोशिश कर रहे हैं, पूरी पहुंच भी रही हैं।
जी, जी, जी।
और जैसे उन्होंने कहा कि थोड़ा सा जो विपक्षी दल हैं वो एक बार फिर जातीय विभाजन, सांप्रदायिक विभाजन करने की कोशिश करेंगे, हम जरा सतर्क रहें।
जी। हम्म,
यानी जो लोगों ने इनपुट भी दिए वो सामान्यतः इस प्रकार के थे कि हम क्या-क्या सावधानी बरतें जिस, जिसके परिणामस्वरूप दो हज़ार उन्नीस में किसी प्रकार की भी चूक न हो, क्योंकि थोड़ा सा उत्तर प्रदेश के विशेष संदर्भ के अंदर जरा कैराना की चर्चा होती थी, तो हम बताते थे कि कैराना भिन्न विषय है और दो हज़ार उन्नीस का चुनाव वो भिन्न विषय होगा।
जी। हम्म, जी, जी। हम्म, हम्म,
प्रधानमंत्री जी की छवि, प्रधानमंत्री जी का परिश्रम, प्रधानमंत्री जी का बिल्कुल कर्मयोगी की तरह अखंड उनका एक प्रकार से कठोर परिश्रम, उनकी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय छवि, तो उसमें कहीं कोई कहीं कोई नेता उनके सामने है ही नहीं।
जी। जी।
जो गठबंधन तथाकथित है वो एक प्रकार से सिद्धांत विहीन भी है और नेतृत्व विहीन भी है।
हम्म, हम्म। जी।
इस बात को सब लोग मानते भी थे। हमने भी जैसे कहा कि जरा इनसे कोई पूछे कि इनका नेता कौन होगा, ब्लैंक है उसके ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ममता जी दिल्ली आती हैं, सोनिया से तो मिलती हैं, परंतु राहुल जी से मिलना नहीं पसंद करती हैं वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने ऐसे अनेक विषय हैं जो सब जानते हैं इन बातों को।
जी, जी। जी, जी।
तो जो चर्चाएं इन सब वर्गों के साथ हुई, प्रतिनिधि व्यक्तियों के साथ हुई, उसमें ये बात ध्यान में आई कि सब इस बात से पूरी तरीके से सहमत हैं कि आउटस्टैंडिंग काम प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में सरकार ने किया है, उपलब्धियां बहुत बड़ी हैं, पूरे देश को मत करके परिवर्तन करने का काम उन्होंने किया है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
वो ये चाहते हैं, सुनिश्चित करना चाहते हैं कि 2019 में भी प्रधानमंत्री के रूप में Narendra Modi देश को प्राप्त हो।
हम्म। जी। आपने कहा है कि बहुत सारी उपलब्धियां हैं और साफ नीयत सही विकास के तर्ज पर आप लोग भी कर रहे हैं। हम कुछ उपलब्धियां जानना चाहेंगे कि आप क्या बता क्या रहे हैं वहाँ पे लोगों को।
देखिए, बहुत सारे विषय हैं।
जी।
सामान्यतया हम जाते हैं तो आध घंटे के लगभग या पौन घंटा बातचीत होती है।
जी।
तो उसमें दो तीन बातें हैं खास तौर से हम ध्यान में दिलाते हैं। नंबर एक कि हमने पूरे सिस्टम के अंदर एक ट्रांसपेरेंसी हम लेकर के आए।
जी, जी। जी।
भ्रष्टाचार की बात बहुत होती रही, खत्म करने की चिंता भी व्यक्त की जाती रही।
हम्म। हम्म।
राहुल राजीव गांधी जी ने कहा कि एक रुपया चलता है, पंद्रह पैसे पहुंचता है, परंतु उपाय उनके द्वारा किए नहीं गए।
जी, जी। हम्म।
यानी यदि कहा जाए तो सोनिया जी के नेतृत्व में जो दस साल सरकार चली, मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, पर सब जानते हैं नाम मात्र के प्रधानमंत्री थे, तो उसमें रिकॉर्ड भ्रष्टाचार हुए, बारह लाख करोड़ का लगभग रिकॉर्डेड उसके अंदर घपले हुए हैं।
जी। जी। हम्म। जी।
तो किसी ने उसके विषय में केवल चर्चा की पर उसको खत्म करने की कोशिश नहीं की।
जी।
प्रधानमंत्री जी ने एसआईटी के गठन से लेकर के और विभिन्न कानूनों को बनाने के साथ साथ जो एक जड़ता थी पूरे सिस्टम के अंदर आ, कि ट्रांसपेरेंसी उसके अंदर आए।
हम्म।
जैसे अब बत्तीस करोड़ खाते खुलना, बत्तीस करोड़ खातों के माध्यम से अब वो गरीब लोगों के खाते थे, जो समर्थ व्यक्ति था वो तो पहले भी खाते खोल लेता था।
जी। जी, जी। जी।
तो इन गरीब लोगों के जब खाते खुले तो उनके अकाउंट में कोई हम सब्सिडी भेजना चाहते हैं, उनको कोई हम आ, कोई वजीफा देना चाहते हैं बच्चों को, उनके कोई पेंशन देना चाहते हैं, ऐसे और बहुत सारे काम हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
यानी लगभग आपके ध्यान में आया होगा कि साढ़े चार सौ के लगभग ऐसी योजनाएं हैं या ऐसी मदद हैं प्रदेश और केंद्र सरकार की जो इन खातों के माध्यम से सीधे लोगों तक पहुंचने लगी हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये जो ट्रांसपेरेंसी सिस्टम के अंदर आई तो इसका बड़ा भारी एक परिणाम पूरी अर्थव्यवस्था पर हुआ है, ये हम बताते हैं।
हम्म। जी।
जीएसटी, नोटबंदी, तो ये भी हम कहते हैं, इस बात को स्वीकार भी करते हैं कि अपनी सरकार को खतरे में डाल करके भी, अब जैसे गुजरात का चुनाव तो सामने था और गुजरात स्वभावतः एक व्यवसायी प्रदेश है, तो ऐसे समय में जीएसटी लगाना ये बड़ा रिस्क था, परंतु देश के हित को ध्यान में रख करके वह रिस्क भी प्रधानमंत्री जी ने लिया।
जी। हम्म। जी। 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 लिया।
गरीबों के लेकर के जो कार्यक्रम चलाए गए, चाहे जनधन योजना का तो मैंने जिक्र किया ही है, उज्ज्वला योजना है, सौभाग्य योजना है, प्रत्येक घर में बिजली पहुंचे, आज तक किसी ने सोचा नहीं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
गांव के चार पांच लोगों के घर में बिजली पहुंच गई, वही लोग समझ रहे थे विद्युतीकरण हो गया, ऐसे अट्ठारह हज़ार गांव भी बचे हुए थे, उनमें भी बिजली पहुंची और प्रत्येक व्यक्ति के घर तक बिजली पहुंचे, ये योजना बनी।
हम्म। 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 जी।
फिर जो आयुष्मान भारत है, ये बड़ा एक महत्वपूर्ण जो प्रोजेक्ट है, दो अक्टूबर से जिसकी विधिवत लॉन्चिंग होगी, या अन्य भी जो बीमा योजनाएं हैं, बारह रुपये मात्र आ, साल भर की एक आप किस्त जमा करें, दो लाख का बीमा आपका हो जाता है।
जी। हम्म।
तीन सौ तीस की दूसरी किस्त जमा है, दूसरा एक बीमा है, तो बीमा सुरक्षा योजना आपको मिल जाती है।
जी।
ऐसे बहुत सारे कार्यक्रम हैं, किसानों को लेकर के कार्यक्रम हैं।
हम्म।
यानी यदि गिनती की जाए तो शायद इस प्रकार के कार्यक्रमों की संख्या तीन सौ साढ़े तीन सौ बैठेगी।
तीन सौ तीन
प्रत्येक क्षेत्र के अंदर कोई क्षेत्र ऐसा बचा नहीं है, चाहे वो सुरक्षा का विषय हो, चाहे वो कृषि का विषय हो, चाहे वो विदेश नीति का विषय हो, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का विषय हो, शिक्षा का विषय हो, स्वास्थ्य का विषय हो, यानी कोई विषय ऐसा नहीं है जिसको प्रधानमंत्री ने स्पर्श न किया हो।
जी। जी। जी।
तो इन, इन विषयों पर चर्चा करते थे और स्वाभाविक रूप से सामने जिस व्यक्ति से हम बात कर रहे हैं, कुछ विषयों का चयन उसके हिसाब से भी होता था, तो ऐसा रहता था।
चर्चा करते हैं। जी, जी, जी।
तो मैं समझता हूँ कि जैसा मैंने कहा, इसमें कोई संदेह ही नहीं है कि सबने कहा कि नहीं, प्रधानमंत्री ने अद्भुत काम किया है।
जी। आपने जैसे अभी जीएसटी की बात करी, आप भी व्यापारी समाज से ही आते हैं और जो आपका जो संसदीय क्षेत्र है वो व्यापारियों का ही शहर अधिक अधिकता है, उसमें बहुलता है उनकी। तो जीएसटी को लेकर अभी क्या लोगों की राय है, क्या लोग वाकई में पीड़ित है? जैसा कि विपक्ष कहता है कि जो गब्बर सिंह टैक्स है उसने व्यापारियों को बर्बाद कर दिया, खासकर जो छोटे और मझोले व्यापारी हैं।
नहीं, मुझे वैसे <laughs> गब्बर सिंह टैक्स, यानी मुझे ऐसा लगता है कि राजीव Rahul Gandhi जी के संबंध में उनकी आईक्यू या बुद्धिमत्ता के बारे में टिप्पणी नहीं करना चाहता।
जी।
देश भर में, दुनिया भर में उसके बारे में उनकी ख्याति है, लेकिन चलिए छोड़िए, मैं समझता हूँ कि उनके साथ कुछ बुद्धिमान सहयोगी जरूर होंगे जो उनको गाइड करते होंगे।
जी। जी। जी।
मैं सुनता हूँ कुछ लोग हैं, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता, मैं समझता हूँ उनको जरा अधिक समझदारी से उनको गाइड करना चाहिए।
जी। हम्म। जी।
गब्बर सिंह एक, एक प्रकार का डाकू था जिसने वो टैक्स लगाया था, वो जिसको, जिसको टैक्स कह सकते हो, गब्बर सिंह टैक्स।
जी। जी, जी।
ये पार्लियामेंट के द्वारा सर्वसम्मति से ये पारित किया हुआ एक संशोधन है।
जी। जी, जी।
ये बड़ा संसद का अपमान है, इसको गब्बर सिंह टैक्स कहना ये अपमान है।
हम्म। जी।
और पार्लियामेंट के अंदर बहस चलती थी तो हमारे Congress के दोस्त कहते तो हमारा ही जीएसटी हम ही हम ही लेकर के आए थे।
हम्म।
अरे भाई आप ही लेके आए थे तो इसके साथ खड़े क्यों नहीं होते हो?
हम्म। हम्म।
अजीब एक दुविधा है Congress की। वो दूसरी बात है, जो अब की बात है जीएसटी की, देखिए प्रारंभ के अंदर हमने इस बात को खुद भी स्वीकार किया, स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कहा, वित्त मंत्री जी ने कहा, अन्य जिम्मेदार लोगों ने भी कहा कि एक सिस्टम का चेंज होगा, टैक्स रिजीम चेंज हो जाएगी, इसके कारण से कुछ परेशानी हो सकती है और जीएसटी काउंसिल के माध्यम से निरंतर हम लोग संपर्क में रहेंगे, चर्चा करेंगे और उनको धीरे धीरे हम ठीक करेंगे।
हम्म। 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 जी। जी।
वो प्रोसेस लगातार चलता रहा, आज भी चल रहा है।
हम्म।
लेकिन जो मैंने कहा कि प्रारंभ में जो तकलीफ थी वो धीरे धीरे कम हुई है। और मेरा अनुभव ये है, मैं भी मिलता रहता हूँ स्वाभाविक रूप से, मैं खुद जैसा आपने कहा कि मैं एक व्यवसायी परिवार से मेरा संबंध है, तो जो प्रारंभिक तकलीफ थी वो भी खत्म हुई है।
जी। जी।
लोगों को अब ऐसा लगता है कि हमको जो इतने सारे टैक्स के का मुकाबला करना पड़ता था, इतने सारे इंस्पेक्टर या अधिकारियों के साथ हमें सामना करना पड़ता था, वो सब बच गए हैं।
हम्म। हम्म।
और आज एक प्रकार से ऑटो मोड के अंदर वो चीज़ें आती चली जा रही हैं। सरकार की आय भी बढ़ी है और इंडिविजुअल व्यक्ति का, व्यापारी का, कंपनी का के मन में जो भय था अधिकारियों का, वो समाप्त हुआ है।
जी। हम्म।
तो विन विन सिचुएशन है।
जी।
धीरे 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 जीएसटी के लाभ लोगों के ध्यान में आने लगे हैं। और मैं समझता हूँ कि जो प्रारंभिक एक संकोच था या प्रारंभिक जो भय था, आशंका थी, वो समाप्त हो चुका है।
हम्म, हम्म। समाप्त हो चुका है। और अभी हम, क्योंकि केंद्र सरकार की बात चली तो केंद्र सरकार पे ही केंद्रित रहते हैं। BJP का दावा था, खासकर पिछले लोकसभा चुनाव की बात करें तो एक सर के बदले दस सर लाएंगे। आज भी, आज की भी बात करें हम तो एक हमारा जवान फिर शहीद हुआ, ईद के दिन भी सेना के जो वाहन है उन पर पथराव हुआ है। तो जो लगता है कि जो संघर्ष विराम, एक तरफा संघर्ष विराम की घोषणा सरकार ने की थी, ये रंग नहीं लाई है और सरकार को अपनी कश्मीर नीति पर पुनर्विचार की जरूरत है।
देखिए, आज बैठक हुई है, कुल मिलाकर के कश्मीर के संबंध में हम ये कह सकते हैं कि हमारे लिए देश का हित सर्वोपरि है।
जी। जी।
और मैं बड़ी जिम्मेदारी से इस बात को कह रहा हूँ, मैं आरोप नहीं लगाना चाहता था या आरोप नहीं लगाना चाहता हूँ, परंतु पुरानी सरकारों ने कश्मीर को भी वोट बैंक की नज़र से देखा।
जी। जी।
यानी अफजल गुरु को फांसी इसलिए नहीं दी जा पा रही थी, उनको ऐसा लगता था कि इससे कुछ वोट उनका नाराज हो जाएगा।
हम्म। जी।
इसने चीज़ों को बहुत बिगाड़ा। लगातार साठ साल तक, सत्तर साल तक आप उसी दिशा में राजनीति करते रहे, उसका परिणाम ये हो कि कश्मीर की समस्या बहुत उलझ गई।
जी।
परंतु अब हमारा स्पष्ट कहना यह है, हम तीन चार तरीके से काम कर रहे हैं, अभी दिखाई भी देता है। नंबर एक, हम चाहते हैं वहाँ पर विकास के काम हो। अभी तो पिछले आंकड़े चार साल के देखिएगा, हमने धन भी दिया है, योजनाएं भी चालू की हैं, खुद प्रधानमंत्री जी अनेक बार गए हैं, अन्य अन्य अनेक मंत्री वहाँ पर गए हैं।
जी। जी।
हम ये चाहते हैं कि विकास का काम सीधे सीधे वहाँ पर हो और उसको केवल पैसा दे करके छोड़ न दिया जाए।
जी। जी।
एक बात। दूसरी बात हम ये कहते हैं कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसको हम सख्ती से रोकेंगे।
जी।
बाहर से जो कोई भी कुछ कर रहा है, सख्ती से रोकने के दो तरीके हैं। एक, हम स्वयं अपने होम टर्फ के ऊपर मजबूती से काम करें, हमने अपनी सीमा की सुरक्षा की ज़्यादा बेहतर व्यवस्था की है। और एक के बदले दस का मतलब एक ये होता है कि हम ईंट का जवाब पत्थर से, ये मुहावरे कुछ होते हैं, उनका अर्थ होता है कि हम मजबूती से जवाब देंगे, वो बराबर दिया गया है।
जी। जी।
चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक हुई हो या आज भी आप देखें हमारे जवान वहाँ पर शहीद होते हैं और प्रत्येक जवान की शहादत हमको पीड़ा भी देती है, तकलीफ भी देती है, परंतु ये बात भी सच है कि हम उससे कहीं अधिक संख्या के अंदर उनको नुकसान पहुँचाते हैं।
हम्म। जी।
दूसरा इसका पहलू यह है कि हमने अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर पाकिस्तान को अलग थलग किया है।
जी।
आप देखिए कि पा, पाकिस्तान पैन इस्लामिज्म के नाम के ऊपर अपनी दुकान चलाता था, आज दुनिया के अंदर कोई मुस्लिम देश भी पाकिस्तान के पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ नहीं है।
जी।
हमने ये काम भी किया है।
जी।
और इसी प्रकार से हमारी योजना ये है कि हम कई स्तर पर हम इस विषय को ले रहे हैं।
जी।
और मैं समझता हूं कि कुल मिलाकर के यदि कश्मीर के संबंध में हमारी पार्लियामेंट का सर्वसम्मत प्रस्ताव है कि हमारा ये अखंड हिस्सा है, हमारा अविभिन्न ये हिस्सा है, और पार्लियामेंट का प्रस्ताव है कि जो पाकिस्तान पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाइड कश्मीर में कश्मीर में है वो भी हमारा हिस्सा है, तो फिर हमारे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है कि वहाँ पर हम इस प्रकार की गतिविधियों को सख्ती के साथ एक और कंट्रोल करें, उसको उसका जवाब दें और दूसरी तरफ उसके विकास की तरफ हम लोग उसकी चिंता करें, वो हम कर रहे हैं।
हम्म। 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 जी। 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 और अगर हम बात करें किसानों की, युवाओं की, किसान जो है वो परेशान है। आपने यूपी में जब आपकी सरकार आई तो आ, कहा गया था किसानों का कर्ज माफ़ किया जाएगा और बहुत सारे ऐसे वाक्य भी आए कि किसी को बीस रुपये का चेक मिल रहा है, किसी को तीस रुपये का मिल रहा है। और अगर हम युवाओं की बात करें तो जो दो करोड़ रोजगार हर साल देने का वादा था वो भी पूरा नहीं हो पाया। तो ये किसान और जो युवा हैं, आपको लगता है कि दो हज़ार उन्नीस में आपका साथ देंगे?
देखिए देखिए किसान जो है, किसान के बारे में जब आप केवल एमएसपी के हिसाब से सोचेंगे या केवल वो भी महत्वपूर्ण है, उसको मैं कम नहीं कह रहा हूँ मैं, परंतु किसान जो है कुल मिलाकर के उसका एक परिवेश है।
जी। जी। जी।
आप यदि उस परिवेश की चिंता करते हैं वो भी किसान की चिंता होती है।
जी।
और देखिए इन टोटो जो सरकार ने काम किए हैं, यूरिया की नीम कोटेड से लेकर के हमने सिंचाई की व्यवस्थाएं की, हमने जो है health card, soil health card बनवाए, हमने बीमा प्रदान किया, हमने मुआवजे बढ़ाए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमने की हैं।
जी। जी। जी।
उसके साथ साथ हमने जो ग्रामीण इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर ध्यान दिया, हमने मंडियों पर ध्यान दिया, हमने जो है इस बार टॉप टोमेटो, ओनियन, पोटैटो, इसकी नीति पहली बार, जो पेरिशेबल्स हैं उनके बारे में पहली बार नीति घोषित की गई।
जी। हम्म। जी। जी।
तो ऐसे हमने अनेक सारे काम किए हैं।
हम्म।
जहाँ तक इसकी ये जो ऋण माफ़ करने की बात है, ये प्रदेश का काम है, ये केंद्र सरकार का काम नहीं है।
हम्म। जी।
ये केंद्र सरकार ने हमेशा कहा कि हमारा काम है ही नहीं, प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश की सरकार करे या कर्नाटक की सरकार करे या मध्य प्रदेश की सरकार करे, ये उनका विषय है, कोई लाइबिलिटी भी नहीं है।
जी जी। हम्म। जी।
कृषि आज भी स्टेट का विषय है।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर के राष्ट्रीय स्तर के ऊपर हमने किसानों के उनकी आमदनी बढ़े, उनका खर्चा कम हो, लागत कम हो, इसका हमने प्रयास किया। छोटा सा एक उपाय किया है, छोटा सा उपाय है, जो 40 केजी का कट्टा होता था हमने 35 केजी का कर दिया यूरिया का।
हम्म। जी। जी।
बात बड़ी छोटी सी है, है क्या कि किसान कट्टा इस्तेमाल करता है और उसका पाँच किलो कम होगा, दाम भी कम हो गया उसके।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी हमारा कहना यह है कि जो कंपटीशन में या अज्ञानता के कारण से किसान ज़्यादा खर्चा कर देता है खाद के रूप में या अन्य चीज़ों के रूप में, वो कम हो और उसकी जो उपज है उसको ठीक प्रकार से उसको दाम मिल जाए, उसको मंडियाँ मिल जाए।
हम्म।
यानी इसके बहुत सारे उपाय हैं जो मैंने कुछ का मैंने जिक्र किया है।
जी।
जहाँ तक देखिए युवाओं की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि चिदम्बरम इस प्रकार के भ्रम के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार हैं और दुर्भाग्यपूर्ण यह कि वो इस देश के वित्त मंत्री बहुत वर्षों तक रहे हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
ये बड़ी चिंता की बात है कि चिदम्बरम जैसा व्यक्ति पकौड़े के ऊपर व्यंग करता है।
जी। जी।
उन्हें ये he should know, उनको पता होना चाहिए कि हिंदुस्तान के अंदर 11 करोड़ की लोग ऐसे हैं जो प्रकार के छोटे मोटे काम करके अपनी जीविका चलाते हैं।
हम्म। जी। जी।
हमने जो मुद्रा योजना की उसमें जो सबसे पहला छोटा ऋण है कुल पचास हजार का है।
जी।
हम जानते हैं पचास हजार में कोई बड़ा काम नहीं होगा, परंतु छोटे छोटे जो हमारे उद्योग काम करते हैं भी तो उद्यमी है अपने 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 राइट करते, जो ठेला चला करके सब्जी बेचता है क्या उसको जीने का हक नहीं है इसके अंदर?
हम्म। जी।
ऐसा लगता है कि चिदम्बरम साहब के दिमाग में लोग हैं ही नहीं। तो एक तो ये बात ध्यान रखने की, हमने 9 करोड़ लोगों को मुद्रा के लोन दिए हैं। नौकरी का अर्थ, जॉब का अर्थ कोई नौकरी क्रिएट क्रिएट करना नहीं हुआ करता है।
जी।
सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो सेक्टर है वो हमारी प्रायोरिटी है, शुरू से प्रायोरिटी। हमने कहा, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हम ऐसे युवा बनाना चाहते हैं जो खुद अपना रोजगार करें और 4 लोगों को, 5 लोगों को, 2 लोगों को, एक व्यक्ति को अपने साथ जोड़कर उसको रोजगार दें।
जी।
अब 9 करोड़ यदि लोगों ने मुद्रा लोन दिया है, डाटा भी उसका आ जाएगा, लेकिन ये तो सोचने की बात है कि कुछ तो रोजगार हुआ होगा।
हम्म, हम्म।
मेरा ऐसा अनुमान है कि 2 करोड़ का हमने वादा किया तो उससे कहीं अधिक लोगों को हमने रोजगार मुहैया कराया है।
जी। जी। अब थोड़ा सा आपके प्रदेश पे, उत्तर प्रदेश पे आते हैं हम। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बात करते हैं, वो मध्य महाराष्ट्र गए, जिस सीट पर प्रचार किया वो सीट जीत गई BJP. कर्नाटक में जिन जिन सीटों पर गए अधिकांश सीटें जीते, हिमाचल में जहाँ जहाँ गए वहाँ BJP जीती। उत्तर प्रदेश में जितने उपचुनाव हुए योगी जी ने जहाँ जहाँ प्रचार किया BJP हार गई।
<laughs> नहीं, देखिए, जीत या हार में नेताओं का बड़ा भारी आ, उनका एक आ, मतलब महत्व होता है।
जी।
हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जाते हैं तो हवाएं बदलती हैं, सब जानते हैं इन बातों को।
जी। जी।
लेकिन तो भी इसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है।
हम्म। जी।
जीत या हार यहाँ टीम का यश या अपयश है।
जी।
अब यदि कर्नाटक में हम जीते, ठीक है, योगी जी ने प्रचार किया, उनको यश है, परंतु कार्यकर्ताओं को भी यश है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और इसी प्रकार से यदि हम हार गए तो ठीक है, हम देख रहे हैं उसके बारे में, उसमें योगी जी की भी चिंता की बात है और कार्यकर्ता को भी चिंता की बात है।
जी। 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 जी।
हमारी जो जीत या हार है वो किसी एक व्यक्ति की हार या जीत नहीं हुआ करती है, वो सारी टीम की जीत या हार होती है और उसी ढंग से हम उसको स्वीकार करते हैं, उसकी समीक्षा करते हैं, उसमें से सीखने की कोशिश करते हैं।
जी। जी। जी।
और मैं समझता हूँ कि इन सब जीत हारों को 2019 के परिप्रेक्ष्य में ज़रा महत्वपूर्ण माना जा रहा है।
जी।
तो 2019 के अंदर कोई चुनौती नहीं है, ना काम की दृष्टि से ना परफॉर्मेंस की दृष्टि से। मैं समझता हूँ कि वो कोशिश करेंगे कि समाज को किसी प्रकार से बांटे।
जी। जी।
हमारे सबका साथ सबका विकास, हमने जिस बात को कहा और जिसके अनुसार नीतियाँ बनाई उनको उसी तत्परता के साथ, उसी संकल्प के साथ हमने एग्जीक्यूट किया, उसको डैमेज करने की कोशिश करेंगे विपक्ष के लोग, परंतु मुझे लगता नहीं वो कुछ कर पाएंगे।
जी। जी। हम्म। जी। जी।
हिंदुस्तान की जनता सब समझती है, देखती है वो, और वो निश्चित रूप से ये छोटी मोटी हार कोई विशेष महत्व नहीं रखती है।
जी।
और देखिए, यदि कर्नाटक की बात हम करें, मुझे केवल हैरत होती है कि हमारे राहुल जी किस बात पर खुश होते हैं।
जी।
यानी उनकी सरकार थी, पूर्ण बहुमत की, और वो घट करके रह गए।
बहुमत की जी।
उनको जो है जूनियर पार्टनर से सहयोग करना पड़ा, जिसका भी विरोध कर रहे थे, जिसको अपशब्द कह रहे थे कुमार स्वामी को, उनके पिताश्री को, उनके जूनियर पार्टनर सरकार में, भले मंत्री उनके ज़्यादा होंगे पर मुख्यमंत्री तो कुमार स्वामी है, उनको करना पड़ा।
जी। जी। हम्म। जी। जी जी। जी।
हम जो है थोड़ा सा रह गए, सात आठ कदम पीछे रह गए, परंतु हमने अपनी संख्या बहुत बढ़ा ली।
जी।
किस बात का जश्न, जश्न मना रहे हैं वो? अच्छा चलिए उत्तर प्रदेश के हम सोचें, मान लिया हम हार गए, परंतु वो तो उनकी तो जमानतें जब्त हो गई, तो कोई ऐसा विषय नहीं है।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये सब चीज़ें लोग देख रहे हैं और उपचुनावों के मुद्दे बहुत बार भिन्न होते हैं, प्रदेश के चुनाव के मुद्दे बहुत बार भिन्न होते हैं।
हम्म।
आपको ध्यान होगा, ऐसे अनेक उदाहरण हैं कि प्रदेश का चुनाव और केंद्र के सरकार का चुनाव थोड़े ही अंतर पर हुए, परंतु जनता ने अलग-अलग फैसला दोनों चुनाव के अंदर दिया।
जी। दिया। और खासकर आपने कहा टीम की बात करी तो कैराना में तो पूरी टीम थी आपके पास, सारे मंत्री कैंप कर रहे थे, मुख्यमंत्री थे वहाँ पर, और इवन प्रधानमंत्री ने भी पड़ोस की सीट पर एक मतदान से एक दिन पहले बड़ी जनसभा की, लेकिन कुछ हुआ नहीं। तो आपको लगता है कि ये जो अगर बीएसपी, सपा और Congress और आरएलडी मिलकर आपको अगर इकट्ठे ये विपक्ष एक जो एकजुट हो जाता है, और अखिलेश यादव कह भी चुके हैं कि हम सीटों पर अड़ियल रुख नहीं अपनाएंगे, तो आपको लगता है कि ये बड़ी चुनौती बनने वाली है BJP के लिए?
नहीं, देखिए, हम इस चुनौती को गंभीरता से जरूर लेंगे, परंतु हम इसे बहुत इसे इसे कोई खतरा नहीं मानते हैं।
जी। जी।
देखिए, मैं फिर उसी बात को दोहराना चाहता हूँ, उपचुनाव का जो एजेंडा है वो भिन्न होता है, उसमें बहुत बार स्थानीय मुद्दे हावी हो जाते हैं।
जी।
जैसे अब इसका तो समीक्षा भी हम करें, हमारे ध्यान में भी आ रहा है, गन्ने का विषय था, वो बहुत प्रीडोमिनेंट था वहाँ पर।
जी, जी, जी। जी।
या जैसे आ, उन्होंने जिस प्रकार की अपील की हमारे जयंत जी ने, चौधरी अजीत सिंह जी ने, उसका भी एक थोड़ा सा मत विभाजन की दृष्टि से थोड़ा सा फर्क पड़ा।
जी, जी, जी। जी।
तो कई बार इश्यूज होते हैं, परंतु जब, जब हम देश के भाग्य का निर्णय करने जा रहे हैं तो ये विषय नहीं हुआ करता।
जी। जी, जी। लेकिन वैसी अपीलें जो आप बात करें, आप वैसी अपीलें आप लोगों की तरफ से भी होती हैं?
नहीं नहीं, हमने किया, हम, हमारी, हमारी अपील वही थी सब लोग एक साथ रहो।
जी।
हमारी अपील सबका साथ सबका विकास की थी, हमारी अपील जो है हमेशा विकास की ही थी।
जी। जी।
परंतु जैसा मैंने कहा कि इस प्रकार के उपचुनाव के अंदर सामान्यतः विकास क्या फर्क पड़ेगा, प्रधानमंत्री Narendra Modi रहने वाले हैं, मुख्यमंत्री योगी जी ही रहने वाले हैं, तो बहुत बार इसका बहुत फर्क नहीं पड़ता।
जी। जी, जी। जी। जी।
तो मैं समझता हूँ कि उपचुनाव के मुद्दे और राष्ट्रीय चुनाव के मुद्दे भिन्न होते हैं और वो भिन्नता दिखाई भी देती है, दिखाई भी देगी।
जी। जी।
अब देखिए, मैं और उदाहरण देता हूँ आपको।
जी।
हमने विधानसभा का चुनाव हमने 325 सीटें जीती। उससे पहले आपको ध्यान होगा 12 विधानसभाओं पर उपचुनाव हुए और हम केवल दो जीते, 10 में हारे।
जी।
यदि 10 में हार को हम उदाहरण माने तो 325 हमारी बन लेनी चाहिए थे।
जी, जी।
उपचुनाव में बहुत बार मूड अलग होता है, चलो भी इस व्यक्ति को जिता दिया, परंतु जब जो है बड़े स्तर का चुनाव होता है, मुद्दे भी भिन्न होते हैं, लो जनता की सोच भी भिन्न होती है और परिणाम भी भिन्न होता है।
जी। अभी भी होता है। और अगर हम खाली मेरठ की बात करते हैं, मेरठ में भी जो BJP के अंदरूनी विवाद है तब जब तब सामने आते रहते हैं। हम जानते हैं पूर्व BJP के जो अध्यक्ष थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, उनको लेकर भी कुछ विवाद हुआ था विधान परिषद की सीट को लेकर। तो आपको लगता है कि जो मेरठ में अगर मैं BJP की बात करूं तो BJP संगठित है?
पूरी संगठित है जी।
हमारी पार्टी बड़ी लोकतांत्रिक पार्टी है, हम लोग मिलते हैं जुलते हैं और कई बार छोटी मोटी चीज़ें लोगों के ध्यान में आती है, उनको ज़रा और बड़ा कर देते हैं।
जी। जी।
जिसकी चादर सफ़ेद हो उसका छोटा धब्बा भी बड़ा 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 दिखाई देता है।
जी, जी।
अब मुलायम सिंह जी के परिवार में उन्होंने पिता को बाहर निकाल दिया, वो उतनी बड़ी न्यूज़ नहीं बन पाएगी कि हमारे यहाँ किसी दो कार्यकर्ताओं में छोटा सा भीड़ वो हो गई।
जी।
तो ये फ़र्क है, क्योंकि हमसे लोग इस प्रकार की अपेक्षा शायद नहीं करते।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर के देखिए गुट तो होते हैं, इसमें कोई खास बात नहीं।
जी। जी, जी।
मैं बहुत बार कहा करता हूँ कि घर के अंदर भी चार भाई बहन हैं, उनमें भी गुट बन जाते हैं, कोई दो भाई बहन जरा एक ढंग से सोचते हैं तो, लेकिन कोई मतभेद किसी प्रकार का नहीं है, मनभेद किसी प्रकार का नहीं है।
जी, जी। जी। जी।
बिल्कुल एक पार्टी है, पूरी ताकत से साथ काम करती है। और जो भी मैंने कहा कि होता है, एक आध बार हमको अपयश भी मिल जाता होगा, लेकिन वो अपयश भी साझा है, यश भी हमारा साझा है, कोई ऐसी बात नहीं है।
जी, जी। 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 और आप जब अभी दोबारा चुनाव में जाएंगे 2019 में, तो अभी हम चार साल का आपने बताया केंद्र सरकार के कार्य जो उपलब्धियां बताई, आप अपनी चार साल की उपलब्धियां क्या अपनी संसदीय क्षेत्र की जनता को बताना चाहेंगे? आपने जो वादे किए थे उन पर कहाँ तक खरे उतरे?
नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि इस मामले में तो काफ़ी अच्छा क्षेत्र का भी रिपोर्ट कार्ड कहा जा सकता है।
जी।
हालांकि इसके लिए माननीय प्रधानमंत्री जी और जो उनका मंत्रिमंडल के अन्य वरिष्ठ सदस्य उन्हीं का आशीर्वाद विशेष उल्लेखनीय है, क्योंकि जो जो विषय बाद में हुए 2014 के बाद, उनके विषय में 2009 से भी मैं मांग करता रहा था, कुछ नहीं हुआ।
जी। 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 जी, जी। जी।
प्रधानमंत्री जी यानी मनमोहन सिंह जी के द्वारा वायदा करने के बावजूद नहीं हुआ। अब उतना विस्तार से मैं क्या बताऊंगा मैं।
जी, जी। जी, जी, जी।
लेकिन जैसे मेरी जो टॉप प्रायोरिटी शुरू से 2009 में मैं संसद में पहुंचा, मेरी टॉप प्रायोरिटी थी कि मेरठ से दिल्ली की कनेक्टिविटी इंप्रूव होनी चाहिए, चाहे वो सड़क की हो, चाहे वो रेल की हो, और चाहे वो वो हवाई जहाज की तो खैर दिल्ली मेरठ की नहीं होगी, पर चाहे air connectivity to to other cities हो।
जी। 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 जी।
तो इस मामले में मैं समझता हूँ कि प्रोजेक्ट तो सारे शुरू हो ही चुके, तो पूरे नहीं हुए इसलिए आप कुछ सौ में से कुछ नंबर काट सकते हैं, हम वो उसकी आपको छूट है, परंतु Meerut Delhi express highway most likely मई तक पूरा ही हो जाएगा।
जी। <laughs> जी। जी। जी।
उसके दो हिस्से तो मार्च तक ही पूरे हो जाएंगे, रात इकतीस दिसंबर तक पूरे हो जाएंगे, तो हमको मिल जाएगा ये।
हम्म। जी।
रैपिड रेल का काम बड़ा काम है, वो शुरू हो चुका है।
जी।
मेट्रो का काम भी वो शुरू हो चुका है।
जी।
रीजनल कनेक्टिविटी का काम जो है प्रगति पर है, हमको मिल जाना चाहिए।
जी।
तो एक ये विषय जो कनेक्टिविटी का था, और भी जो कनेक्टिविटीज़ हैं आप देखेंगे मेरठ के आसपास बहुत सारे काम इस प्रकार के हो रहे हैं।
हम्म। जी।
यदि मैं उनकी रुपयों में वैल्यू बताऊं तो लगभग लगभग साठ हज़ार करोड़ के काम, मैं रिपीट कर रहा हूँ, साठ हज़ार करोड़ के काम जो है लगभग वहाँ पर चल रहे हैं।
जी। चलो।
उसके अलावा IT park है, उसका काम चल रहा है, मंजूर हो चुका था, प्रदेश सरकार के ऐसे कारण से हो नहीं पाता था।
जी। जी। जी।
दूरदर्शन केंद्र बन रहा है, वहाँ पर शहीद स्मारक के ऊपर जो है लाइट एंड साउंड का शो होगा, वहाँ पर जो है इसी प्रकार से रेलवे से संबंधित बहुत सारे काम हुए हैं।
जी। जी, जी।
हॉस्पिटल में जो मेडिकल कॉलेज है उसमें डेढ़ सौ करोड़ रुपए दिए गए, एक अलग से एक मल्टी स्पेशलिटी का एक वार्ड बना है। यानी ऐसे अनेक काम प्रत्येक क्षेत्र के अंदर वहाँ पर हुए हैं।
जी।
और मैं समझता हूँ कि स्पोर्ट्स के अंदर काम हुआ है।
जी।
मैं मांग करता था कि भी स्पोर्ट्स का इतना बड़ा ये सामान का उत्पादन केंद्र है और अच्छे खिलाड़ी भी विभिन्न क्षेत्रों में दिए हैं, परंतु सुविधाएं नहीं है। एस्ट्रोटर्फ की मांग करते थे, वो बिछाया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। मैं समझता हूँ कि क्षेत्र की उपलब्धियों की दृष्टि से भी
जी।
ठीक है, जनता को, मेरे क्षेत्र के लोगों को मुझे ठीक ठाक ही मानना चाहिए।
जी जी। जी।
मैंने कहा ना कुछ नंबर तो जरूर काट सकते हैं, एग्जामिनर तो वही हैं।
जी जी।
हापुड़ के अंदर भी कुछ चीज़ें हुई हैं, जैसे हमारा कृषि विज्ञान केंद्र था, वो वहाँ पर मंजूर हुआ है केंद्र की योजना के अंतर्गत।
जी। जी।
और भी बहुत सारे काम हुए। हमारे उन्नीस अंडरपास बने हैं, यानी रेलवे के अंदर जहाँ पर जो है अनमैंड क्रॉसिंग्स थी, वहाँ पर अंडरपास बने हैं।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे काफ़ी विकास के काम हुए।
काफ़ी सारे काम हैं।
हाँ
और अ, मेरा अंतिम सवाल ये रहेगा कि अभी जैसे पिछली बार अ, Congress ने आपको घेरने के लिए ग्लैमर का सहारा लिया था और नगमा को उतारा था आपके खिलाफ, इस बार भी आपको घेरने के लिए अगर ग्लैमर का सहारा लिया जाता तो आप आश्वस्त हैं कि आप उन सब चुनौतियों पर विजय हासिल करेंगे?
देखिए देखिए जी, ग्लैमर का मुझे कई बार, मैं जब यहाँ 2014 में आया तो मुझे एक दो लोगों ने जब परिचय हुआ कि मैं मेरठ से सांसद हूँ, तो उन्होंने कहा अच्छा आपने नगमा जी को हराया।
जी। जी।
मैंने कहा मैंने नगमा जी को नहीं हराया। मैंने कहा करेक्ट कर लीजिए, नगमा जी पुअर फोर्थ थी वो, उनकी पचास हज़ार वोट भी उनको मिली नहीं थी।
जी। जी जी।
अब वो पता नहीं ग्लैमर का क्या अर्थ होता है, लोग ग्लैमर को उतारे, लोग उनको देखेंगे, ताली बजाएंगे, वोट उनको नहीं देंगे।
जी जी। नहीं, नहीं, नहीं।
मुझे किसी प्रकार की कोई आशंका नहीं है। वोट काम पर मिलेगा, वोट परिश्रम पर मिलेगा, वोट जो है देश के विकास के भविष्य की संभावना को देख करके मिलेगा।
धन्यवाद अग्रवाल जी। तो ये थे श्री अग्रवाल जी जिन्होंने बड़ी बेबाकी के साथ केंद्र सरकार की उपलब्धियां बताई, उत्तर प्रदेश सरकार के मुद्दों पर बातचीत की और अपने संसदीय क्षेत्र मेरठ में सांसद होने के नाते इन्होंने क्या-क्या कार्य किए हैं उसका लेखा जोखा दिया। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।